सो हाय हेलो नमस्कार। कुछ चीज़ें मैं आप सभी से बात करना चाहता हूँ। देखो, सबसे पहले तो आ, मैं बता देना चाहता हूँ कि थोड़ा दूर रखता हूँ यहाँ पे। सबसे पहले तो मैं यहाँ बता देना चाहता हूँ कि आप लोग मेरे भाई बहन लोग हो यार। मैं आपको बहला के, फुसला के या कुछ ऐसे तरकीब लगा के, कोई जादू करके आपको खुश रख के मैं आपको रिटेन करना नहीं चाहता हूँ। एक जॉब मेरे पास है, बढ़िया वेल सेटल्ड लाइफ है। मैं अगर इस वीडियो को बना रहा हूँ तो कहीं ना कहीं मेरे को लगता है दोस्तों कि अगर मेरे दो शब्दों से अगर सामने वाले को थोड़ा अच्छा लगता है, सुकून लगता है, और फिर मैं ये बता रहा हूँ सुकून लगना, खुश करना, ये ये वाला खुश खुशी नहीं है। मतलब होता है ना कि आप मेरे को देख रहे हो, मैं आपसे बातें कर रहा हूँ, अच्छा लग रहा है, और एक रेस्पॉन्सिबिलिटी बन जाता है कि मैं आपसे सच ही बोलूँ। इस चैनल में आपको ना हवा हवाई बातें नहीं मिलेगा कि मैं आपको ऐसा वैसा, अरे ऐसा हो जाओ ऐसा नहीं, प्रैक्टिकल की बातें करता हूँ। आज लोगों ने IBPS PO एग्जामिनेशन को दिया, ठीक, कुछ लोगों का एक्सेप्शनल जो है उनके बारे में हम बात नहीं करेंगे क्योंकि वो क्वालिफाई कर चुके हैं, मेंस की पढ़ाई कर रहे हैं। लेकिन मैक्सिमम लोग ऐसे हैं जो ये समझ नहीं पा रहे हैं कि भैया अटेम्प्ट्स तो दिख रहा है साठ, अटेम्प्ट्स तो दिख रहा है सत्तर, फिर भी मन में वो सवाल आ रहा है कि अरे भैया इतने अटेम्प्ट्स हैं लेकिन हम क्वालिफाई करेंगे कि नहीं करेंगे। मैं आपको बता देता हूँ, पिछले साल कट ऑफ किया था 49.5। ये IBPS PO है, कोई स्टेट वाइज आपको यहाँ पे नहीं दिखेगा, ओवरऑली पूरा देश भर से जितने लोगों ने एग्जामिनेशन दिया है जनरल कट ऑफ आता है, मतलब ओवरऑली कट ऑफ आता है, फिर कैटेगरी वाइज अलग अलग कट ऑफ आता है। तो I think 49.5 गया था। उसके ठीक एक साल पहले 50.5 कट ऑफ किया था, राइट। एक बात को समझिए आप, अगर मैं आपसे बोलता हूं, और पिछले साल का क्वांट का कट ऑफ मैं बता देता हूं, जो आप क्वांट के लिए इतना डर रहे हो, इतना लग रहा है भैया आप, क्योंकि क्वांट में बस छह बना के लोग आए हैं, सात बना के लोग आए हैं, डेटा इंटरप्रिटेशंस इतनी टफ पूछी गई थी, बाकी सारे चैप्टर आप देख लीजिएगा क्योंकि टेक्निकलिटीज आप ज्यादा अच्छा समझते हैं, ठीक है। मैं तो बस जनरली एक चीज बता रहा हूँ। पिछले साल I think मेरे को जितना याद आता है और मैंने जितना भी देखा अभी, 8 पॉइंट कुछ कट ऑफ किया था, 8.75 या 8.25 Sectional Cutoff किया था क्वांट में। एक और बात यह है, सेक्शनल कट ऑफ गिर गया था, ओवरऑल कट ऑफ 49.5 था। और चलो मान के चलते हैं 50। 50 का मतलब क्या होता है बता दीजिए, क्योंकि आज इंग्लिश में लोगों ने 25 से 30 बनाया है। अगर एक्यूरेसी 90% भी पकड़ लें, 30 में से 27 मार्क्स, 27 माइनस 3 कर लो, माइनस, अ, थ्री, अ, थ्री नहीं 1.5 कुछ होगा तो माइनस कर ली तो 26 कुछ आ रहा है या 25 कुछ आ रहा है। तो इंग्लिश में अकेले लोग 25 बना ले रहे हैं। मैथ्स में लोगों ने 10 भी मान के चलते हैं 35 बना लिया, तो रीजनिंग में लोगों ने 20 बना दिया, 55 तो फिर पार हो गए। ये यही आप, आपकी सोच है ना। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, कभी भी IBPS PO का कट ऑफ हो या जो ओवरऑल पूरा निकलता है जहां पे इंग्लिश पूछा जाता है, कट ऑफ इंग्लिश से बिल्कुल इंग्लिश एक ऐसा चीज है जो आप गारंटी नहीं दे सकते हो कि कितना आपका एक्यूरेसी है, कितना आपने अच्छा किया। हम because options ही इतने कंफ्यूजिंग थे, कभी लग रहा था कि ऑप्शन नंबर ए होगा, कभी लग रहा था कि ऑप्शन नंबर बी होगा, ये ख्याल आ रहा था। तो 50 कट ऑफ कैसे पहुंचेगा, क्योंकि आपको पता है कि रीजनिंग और मैथ्स पूरा 100% एक्यूरेसी रहेगा, ठीक है। तो मैथ्स में बहत्तर से बहत्तर अगर आप बनाते हो तो 8 जाएगा कट ऑफ मान लो, तो 8 वहां पे हो गया, और आपने 20 रीजनिंग में बना दिया तो 28 हो गया। 50 में पहुंचना है तो आपको 22 चाहिए इंग्लिश में। तो इसलिए मैं कट ऑफ के बारे में यहां पे नहीं बोलूंगा, इतना मान के चलिए ये तो सुनिश्चित है दोस्तों कि कट ऑफ इस साल भयंकर गिरेगा, क्योंकि अगर अकेला क्वांट में ही मेरे को लगता है कि 8 इस बार कट ऑफ नहीं जाएगा क्वांट में, 5 जा सकता है, 6 जा सकता है, जिस प्रकार से लोगों ने अटेम्प्ट्स करा है। कट ऑफ अगर सेक्शन में गिरता है तो ओवरऑल भी गिरेगा, ठीक। तो ओवरऑल अगर 50 नहीं भी हो तो 45 रहेगा। तो देखिए मैं रफ आइडिया दे रहा हूं, अभी से मैं कट ऑफ नहीं बता रहा हूं, क्योंकि कट ऑफ जानने के लिए ना आपको एक और दिन इंतजार करना पड़ेगा, जहां पे और 4 शिफ्ट्स में एग्जाम होगा, टोटल लोगों में एग्जामिनेशन खत्म हो जाएगा, फिर उसके बाद हम कुछ बता सकते हैं। क्योंकि अभी एड ऑन एडवांटेज हम लोग लेना चाहते हैं कि अगर पता चल जाए या कुछ ऐसा हो तो फिर हम 5-6 दिन एक्स्ट्रा करंट अफेयर्स में मेहनत कर सकते हैं या कुछ रणनीति बना के थोड़ा पढ़ाई कर सकते हैं। वो एड ऑन एडवांटेज लोगों को लेना रहता है, तो इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो 50 छुएगा कैसा, इसीलिए मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, कमेंट के सेक्शन बिल्कुल लिखना, मैथ्स और रीजनिंग दोनों मिला के कितना मार्क्स आ रहा है या कितना आपका अटेम्प्ट्स है। दोनों में मिला के अगर 30 अटेम्प्ट्स भी हो जा रहा है ना दोस्तों, तो फिर मान के चलो आप पॉजिटिव साइड में हो। इंग्लिश जनरली सबका होने वाला है, अच्छा ही होने वाला है, और ओवरऑल 75-80% एक्यूरेसी रहता ही है, तो वो तो छू लोगे आप, इंग्लिश पार कर लोगे। लेकिन अगर मैथ्स और रीजनिंग में अगर आपने 30 छू लिया तो निश्चिंत रहिए आप कर सकते हो, क्योंकि कट ऑफ इस बार क्वांट में गिरने वाला है, भयंकर गिरने वाला है। और मैं कुछ बोलता हूँ ना दोस्तों, आप पिछले दो वीडियोस आप देख लीजिए मेरा, मैं ना हमेशा हो गया है एक प्रकार का 5 साल का अनुभव हो गया है दोस्तों, क्योंकि एग्जाम्स को इतने क्लोजली हम रिलेट करते हैं और लोगों से बातें करते रहते हैं, वो अंदाज़ा हो चुका है। और मैं पिछले वीडियो में ही बता दिया था आपको कि कोई सेक्शन और टफ नहीं आएगा, बस क्वांट ही टफ आएगा। आप देख लीजिए क्वांट की सेक्शन। एक और चीज़ मैं बताना भी चाहता हूँ, आप समझ भी लीजिए, रीजनिंग जो है, ऐसा नहीं कि रीजनिंग भी हलवा पूछा गया था तो आप वहाँ पे 30 बना सकते थे, रीजनिंग भी टफ पूछा गया है, है ना। तो किसी सेक्शन में थोड़ा टफ रीजनिंग डाल दिया तो ज़्यादा टफ मैथ्स भी डाल दिया, तो दोनों का मिला के कितना अटेम्प्ट हो रहा है वो मेरे को जानना है, क्योंकि दोनों का कॉम्बिनेशन अगर आपको 30 पार करवा देता है, थर्टी, 35 हो गया या 35 तो वो तो अच्छा हो जाएगा, 35 हो गया, 40 हो गया, तो फिर भैया आप अच्छा कर सकते हो, ठीक है। मॉक टेस्ट सब्सक्रिप्शन गाइडली का उन्होंने लॉन्च किया है, आ, हो सकता है तो मैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट आप सबको दिखा दूंगा, बहुत नॉमिनल प्राइस में है, प्रैक्टिस करिए। देखिए एक और चीज़ है, क्वांट अगर पूछा जा रहा है टफ ना, ये पिछले I think 5-6 exams में देख रहा हूँ कि क्वांट इतना टफ आ रहा है प्रीलिम्स में, एक टाइम के बाद ना लोग इसके आदी हो जाएंगे, और जब आदी हो जाएंगे तो फिर लोग क्या करेंगे, ये टफ भी उनको नॉर्मल लगने लगेगा। तो हमको हमारा प्रिपरेशन भी उस लेवल का करना पड़ेगा कि हमको भी नॉर्मल लगने लगे, ठीक है। Because कोई बैठने वाला नहीं है कि टफ आ गया तो भैया आ गया तो आ गया, ऐसा नहीं है। लोग करेंगे, प्रयास करेंगे, मेहनत करेंगे, तो हमको भी मेहनत करना पड़ेगा। तो इसलिए दोस्तों मैं आप सबको बताना चाहता हूँ, गाइडली का मॉक टेस्ट सब्सक्रिप्शन ले लो, क्योंकि उनका थोड़ा टफ रहता है तो अच्छा रहेगा। अ, मेरा कूपन कोड लगा देना उसमें SFY12, आपको और एक्स्ट्रा 12% ऑफ दी जाएगा। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ। मेरे Telegram पे आप ज्वाइन कर लो, because Telegram पे मैं अभी लाइव आया था, लोगों से बात कर रहा था, ठीक है। अभी I think मैंने 20 से 25 मिनट लोगों से बात किया Telegram पे, और थोड़ा सा आइडिया लिया कि आज का एग्ज़ाम कैसा था, ठीक है। तो इसके बारे में मैं बस यही बोलूँगा, आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, ऑथेंटिक जानकारी और अच्छी खबरें के लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए। और मैं मुलाकात करता हूँ आप सभी से नेक्स्ट वाले वीडियो पे। तब तक ले जय हिंद, जय भारत, शबा खैर, लव you all, अपने सेहत को ध्यान रखिएगा। नमस्कार।